dictation पाँच सेकंड बाद स्टार्ट होगा। Yes, ready, start. तंबाकू कैंसर का एक मुख्य कारण है विराम। रिपोर्ट में इसे सताईस प्रतिशत बताया गया है विराम। संभव है कि यह तीस प्रतिशत से ज़्यादा हो विराम। तंबाकू की वजह से मुँह, गले, फेफड़े, आहार नली, ब्लड कैंसर हो रहे हैं विराम। वायु प्रदूषण भी फेफड़े के कैंसर का कारण बन रहा है विराम। धूम्रपान नहीं करने वालों के लिए भी यह चिंताजनक है विराम। मिट्टी और जल प्रदूषण की वजह से आजकल सब्जियां और खाद्य पदार्थ विषाक्त हो रहे हैं विराम। सब्जियों में आर्सेनिक, कैडमियम, मरकरी, लेड की मात्रा आ रही है क्योंकि सिंचाई के पानी में फैक्ट्रियों और रसायनों की गंदगी खेतों में पहुंच रही है विराम। अच्छी जीवन शैली, हरी सब्जियां खाने और कोई नशा नहीं करने के बावजूद भी लोग इस बीमारी का शिकार हो रहे हैं विराम। एक बड़ा कारण घर से लेकर वातावरण तक फैला प्लास्टिक भी है विराम। पैरा इसमें जीएसए कैंसर का कारण बनता है विराम। आजकल फास्ट फूड, पिज़्ज़ा, बर्गर आदि खाने का चलन बढ़ रहा है विराम। इनमें सैचुरेटेड फैट होता है विराम। भारतीय खाने की तरह में इसमें फाइबर नहीं होता है विराम। इससे आंत का कैंसर, महिलाओं में स्तन का कैंसर, पुरुषों में प्रोस्टेट का कैंसर होने लगा है विराम। मेलामाइन से बनने वाला नकली दूध भी खतरनाक है विराम। तरह तरह के केमिकल मानव शरीर में पहुंच रहे हैं विराम। कैंसर घातक बीमारी जरूर है, लेकिन इसे रोका भी जा सकता है विराम। क्या हम तंबाकू को पूरे देश में बंद नहीं कर सकते हैं क्वेश्चन मार्क। तंबाकू, सिगरेट, बीड़ी, सुपारी, गुटखा जिस भी रूप में तंबाकू उत्पाद है उसे तत्काल बंद कर देना चाहिए विराम। पैरा।
जिनका ये तर्क है कि तंबाकू किसानों को इससे नुकसान हो जाएगा तो उसका विकल्प दलहन या आलू की खेती हो सकती है। विराम। तंबाकू की बजाय अन्य जगह निवेश करने की आवश्यकता है। विराम। तंबाकू के अर्थशास्त्र को अगर समझे तो तंबाकू के उत्पादों से जितना रेवेन्यू सरकार को मिलता है, उससे कई गुना ज़्यादा देश को इससे होने वाली बीमारी पर खर्च करना पड़ता है। विराम। यह खर्च चाहे सरकार करे या मरीज अपनी जेब से करे। विराम। अगर हम इस बीमारी को रोकने के लिए खर्च को बचा सकते हैं तो देश को इससे बड़ा फायदा होगा। विराम। पैरा। दूसरा, अगर हम खाद्य पदार्थों में होने वाली मिलावट को रोक दें या सब्जियों का आदि की टेस्टिंग होने लगे तो कोई भी जगह से उगाकर सब्जियां नहीं बेचेगा जहां की मिट्टी और पानी जहरीला है। विराम। कई छोटे देशों में इसे बड़ा अपराध माना जाता है। विराम। यह कानूनी और नैतिक तौर पर भी बड़ा अपराध है। विराम। हमारे यहाँ खाने में मिलावट की वजह से कैंसर जैसी गंभीर बीमारी हो रही है। विराम। हम इससे बचाव कर सकते हैं, लेकिन उपाय नहीं हो रहा है। विराम। आज़ादी के इतने वर्षों बाद भी देश में कैंसर को रोकने और जागरूकता के लिए कोई अभियान नहीं है और न ही धरातल पर कोई प्रभावी कार्य किया जा रहा है। विराम। व्यक्तिगत तौर पर बीते बीस वर्षों में जागरूकता की इस कोशिश में लगा हूँ। स्टॉप।